सारे अनूं सत शिरी अकाल अज जड़ी नवी कहाणी तोड़े रूबरू कर रहे हैं ओ पंचतंतर दे विचों लेगे एक बाल कहाणी जिसदा ना है तो खे बाद शेर ते मा उमीद कर रहे हैं तो अनूं एक कहाणी वदिया लगेगी इक शेर पिंजरे विच बांद सी जड़ा वी रागीर उद्रों लंगदा उसनूं वहो बहुत फर्याद करदा अते पिंजरे दी कुंडी खोलन ली कहनदा उस दी फर्याद सुनके पंचतंतर बाल उसने तरस करदे पर किसे दी वी कुंडी खोलन दी हिमत ना पेंदी इक दिन बहुत ही सिद्धा आते श्रीफ आदमी जेड़ा के राजेदे महल विच नौकरी करदा सी उद्रों लंगदा शेर ने उसनों फर्याद करद्या किहा किरपा करके पिंजरे खोल देओ मैं तो अड़ा एहसान कदे नीपुल लंगा उस आदमी ने शेर ते तर्स करके पिंजरा खोल दिता जिवे ही पिंजरा खुला ता शेर ने पिंजरे विच्चों बहार आके किहा हुण मैं तेननों खामागा ओ आदमी बोलिया मैं अजही गल कदे नहीं सुनी कि उपकार करन वाले आदमी नों मार देना चाहिदा है शेर ने किहा इता कुदर्त दा नियम है पहला उपकार करन वाले आदमी नों ही दंड़ पो उतना पैंदा है आदमी बोलिया इस गल्दा फैसलास सी तिन गवाहां ते छाट दिन दिया जे ओना दिवी एहो राय होई ता तो मैंनों बेशक खाले शेर ने किहा ठीक है तु मैंनों अपने तिन गवाहां कोल ले चल ओ आदमी सब तो पहला शेर नों एक टटीरी कोल ले गया अते उसनों पुछया कि किसे उपर उपकार करन वाले नों पला की सजा देनी चाही दिया जा कोई इनाम देना चाही दा है टेटीरी ने किहा मैं दा किसाना दे खेतां दी रखी कर दी है पर किसान फिर भी मैंनों मारन दी कोशिश कर दी है इसलिए मेरा विचार है कि उपकार करन वाले आदमी दा कदे पलाने करना चाही दा इस तो बाद हो आदमी शेर नो इक बोहुड दे द्रफ्त कोड लाए गया अते कहा ए मेरा दुज़ा गवाह है बोहुड नो भी ओही स्वाल पुच्छया गया बोहुड बोलया पंचतंतर बाल मेरी छाहेट बैहर देहन पर मेरी पत्ते तोड लें देहन अते दुद्ध भी कड लें देहन इसलिए किसे नो भी उपकार करन वड़े आदमी दा पला नहीं करना चाहिए उसे वेले उथे बगया आड़ा आगया वह बहुत चलाक सी उसने कहा मेरी समझ विच ए नहीं आ रहा कि असल विच होया की है शेर इस रस्ते आ रहा सी अते है आदमी पिंजरे विच बंद सी जा आदमी इस रस्ते आ रहा सी अते शेर पिंजरे विच बंद सी शेर ने बगया आड़नों असल गल समझे ओनी चाही अते बोल लिया मैं इस पिंजरे बिच यों बंद सी कहनदा होया शेर मुड़ उस पिंजरे बिच बढ़ गया ते चलाक बगया आड़ने तुरंत बारों पिंजरे दा दरवाजा बंद कर दिता अते उस आदमी वल वेख की बोल लिया किसे तो खेवाज दे कदे विश्वास न करू जाओ राज महल विच तो अड़ी उड़ीख हो रही होवेगी ओ आदमी जान बचाओन लिवग्या अड़दा तानवाद करके राज महल वल चला गया मैं उम्मीद कर दें तो अनुए खानी वदिया लगेगी तानवाद